नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ भास्कर डोभाल और आप देख रहे हैं GO vlogs. मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर हमें अपनी महत्वाकांक्षा को, नेतृत्व क्षमता को और भाग्य संबंधी बातों को सहज ही मालूम करनी है तो हमें अपनी हथेली का मुख्य पर्वत, जिसे गुरू पर्वत कहते हैं, उसको देखना पड़ेगा, उसका अध्ययन करना पड़ेगा। अब ये देखें कि गुरू पर्वत रहता कहाँ पे है। हमारी ये तर्जनी उंगली है, इसके नीचे का जो भाग होता है वो गुरू पर्वत का होता है, इसको गुरू पर्वत कहते हैं। दोस्तों, ज्योतिष में हस्तरेखाओं के साथ साथ पर्वतों को भी देखे जाते हैं। मुख्य रूप से इसमें सात पर्वत माने जाते हैं। इसमें शुक्र पर्वत, गुरू पर्वत, शनि पर्वत, सूर्य पर्वत, चंद्र पर्वत, बुध पर्वत और मंगल दो होते हैं, नीच का मंगल और उच्च का मंगल। कुछ लोग राहु को और केतु को भी देखने की बात करते हैं। इनमें से हर पर्वत का एक विशेष महत्व होते हैं। हमारी हथेली में मौजूद पर्वतों में सबसे मुख्य पर्वत गुरू पर्वत को माना जाता है। यह इंडेक्स फिंगर मनी तर्जनी उंगली के नीचे हिस्से में स्थित होता है, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। दोस्तों, हमारे हाथ का गुरू पर्वत किसी भी व्यक्ति के मानसिक तथा आध्यात्मिक व्यक्तित्व को बताता है। देखिए दोस्तों, हस्तरेखा ज्योतिष के अनुसार किसी भी आदमी के हाथ में मौजूद ये गुरू पर्वत को देखकर उस व्यक्ति की महत्वाकांक्षा, नेतृत्व क्षमता और भाग्य संबंधी बातें सहज ही मालूम हो जाती हैं। आइए जानते हैं दोस्तों दोस्तों कि गुरू पर्वत से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जिन्हें जानकर आप किसी भी व्यक्ति के भूत, भविष्य और वर्तमान के बारे में कैसे जान सकते हैं। दोस्तों, यदि हाथ का गुरू पर्वत उभरा हुआ हो, सारे पर्वतों में से अच्छे उभार पे हो, हथेली गुलाबी आभा लिए हो तथा उस पर कोई आड़ी या तिरछी रेखा न हो, तो ऐसा व्यक्ति समाज का प्रतिष्ठित व्यक्ति माना जाता है। वह अपने कार्यक्षेत्र में मैनेजर मनी प्रबंधक के स्तर तक पहुंचता है। ये हमारे करियर को भी बताता है कि हम अपनी नौकरी में, अपने क्षेत्र में किस तरह से रहेंगे।
ऐसा व्यक्ति महत्वपूर्ण धार्मिक पदों पर भी पहुंच सकता है। दूसरा दोस्तों, जिन लोगों की हथेली में ये गुरू पर्वत ज़रूरत से ज़्यादा, अगर आप अपनी हथेली को देखेंगे तो सारा पर्वत तो उठे हुए हैं, ठीक है अपनी स्थिति में, मगर ये पर्वत ज़्यादा उभार लिए हुए है, ज़रूरत से ज़्यादा हो, तो ऐसे लोग धर्म के मामले में घमंडी तथा कट्टरपंथी भी हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है, पर ये ऑप्शंस है कि हो सकते हैं। अगर ये सामान्य से कुछ अधिक उभरा है, खड़ी रेखाओं से युक्त है इस तरह से, तो ऐसा व्यक्ति धार्मिक स्वभाव वाले होते हैं तथा सदैव धर्म कर्म के कामों में रहते हैं। अच्छे कर्मों के चलते इन पर सदैव भाग्य की मेहरबानी बनी रहती है। तीसरा दोस्तों, यदि हमारे गुरु पर्वत पर गड्ढा दिखाई दे तो व्यक्ति भाग्य का साथ प्राप्त नहीं कर पाता है। साथ ही ऐसे लोग दूसरों के अधीन रहकर ही काम करते हैं। पर्वत क्षेत्रों पर गड्ढा हो किसी भी पर्वत पर, तो उस पर्वत के सभी शुभ लक्षण खत्म हो जाते हैं। चौथा दोस्तों, यदि गुरु पर्वत पर तारे का निशान हो, इस तरह से कोई तारा बना हो, जैसे स्टार बनता है, तारे का निशान हो या रेखाओं से बने त्रिकोण हो, ऐसा हो तो व्यक्ति बहुत ही बहुत ही उच्च पदों तक पहुंचता है। यदि हथेली में अन्य बातें भी अनुकूल हो, मानी सारे जो पर्वत हैं वो सही हैं, जो रेखाएं हैं वो दोष रहित हैं, तो ऐसा व्यक्ति जज, आईएएस अफसर, बड़ा नेता और शिक्षा के क्षेत्र में तो ये पर्वत आपको सफलता प्राप्त करवाता है। आप प्राध्यापक बन सकते हैं। पांचवा दोस्तों, गुरु पर्वत पर आड़ी या तिरछी रेखाएं या रेखाओं का जाल बना हो, कोई भी एक दूसरे को काटती हुई कोई अगर रेखाएं हैं तो इसे शुभ नहीं माना जाता है। इससे गुरु के शुभ फलों में तो कमी आती ही है, भाग्य से जुड़ी अन्य चीज़ों पर भी बुरा फल मिलता है। ऐसी स्थिति में किसी अच्छे ज्योतिषी को दिखाकर गुरु की शुभता के प्रयास करने चाहिए ताकि अशुभ फलों से हमें छुटकारा मिल सके। दोस्तों, गुरु के अशुभ होने पर जातक को गुरुवार का व्रत करना चाहिए, माने बृहस्पतिवार का व्रत करना चाहिए। इसके अलावा गुरु की वस्तुएं होती हैं, जैसे हल्दी है, पीला वस्त्र है, पीला फल है, ये चीज़ें हैं किसी मंदिर में या साधु को दान देना चाहिए। इससे क्या होता है? इससे गुरु के अशुभ फलों में कमी आती है तथा व्यक्ति को भाग्य की अनुकूलता प्राप्त होती है। भगवान विष्णु की पूजा करने से भी गुरु के अशुभ फलों में कमी आती है। इसके अतिरिक्त अपने से बड़ों का पैर छू के आशीर्वाद लेने तथा मंदिर में भगवान के दर्शन करने से भी शुभ फल की प्राप्ति होती है। समय समय पर बड़ों की सेवा करने से भी गुरु के शुभ फलों में वृद्धि होती है और व्यक्ति का भाग्योदय होता है। एक छोटा सा विश्लेषण था दोस्तों ये गुरु पर्वत के बारे में। हमारी कोशिश रहती है कि हम छोटी छोटी रेखाएं हों, छोटे छोटे चिन्ह हों या पर्वत हैं, जो भी हथेली में मौजूद होता है उस हथेली की उस रेखा या उस पर्वत के बारे में आपको विस्तार से बताएं। इसके लिए हम एक रेखा हो या साइन हो या पर्वत हो, उसका एक ही वीडियो बनाते हैं। उसके लक्षण क्या हैं, किस तरह से पहचाने, सहज रूप में ये दिखाने के लिए हम पेपर पर रेखाओं से या हथेली की आकृति बना के उसको हम समझाते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और बहुत अच्छी लगी हो तो इसको अपने दोस्तों परिवार वालों को शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।